लास्ट वीडियो में मैंने आपको सिखाया था कैसे कैलकुलेट करते हैं सेक्रीफाइस एंड गेन। आज हम उसी पर देखने जा रहे हैं कि कैसे प्रैक्टिकल क्वेश्चन सॉल्व होता है। सो मैं आपके लिए दो क्वेश्चन लेके आया हूँ, बहुत ही कंसेप्चुअल है, बहुत ही अच्छे हैं, तो वीडियो एंड तक देखना और मेरे साथ बने रहिएगा। सो स्टार्ट करते हैं हमारा video on sacrificing and gaining ratio को कैसे निकालते हैं। So let's get started. So students देखिए आपके सामने आ गया है क्वेश्चन नंबर वन। आज हम इस क्वेश्चन के बेसिस पर निकालेंगे कि किस टाइप से सेक्रीफाइस और गेन निकलता है। सो रीड आउट करते हैं, छोटी सी समरी बनाएंगे क्वेश्चन की एंड then solve करेंगे। सो, आपके लिए दे रखा हुआ है X Y Z sharing profit and loss in the ratio five three two. So तीन पार्टनर है X Y Z five three two के रेशियो में। आगे लिखा हुआ है with effect from first April nineteen. First April nineteen को उन्होंने डिसाइड करा, they decided to share future profit and loss equally. अब वो चाहते हैं कि वो उनका नया रेशियो इक्वली रखे। It means old ratio convert हो गया न्यू रेशियो में, एंड न्यू रेशियो के अंदर जब वो चेंज हुआ सो आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा। सो क्या लिखा है, कैलकुलेट ईच पार्टनर गेन और sacrifice due to change in ratio. इस रेशियो को चेंज होने के कारण आप बताएं कि किसने गेन किया है एंड किसने सेक्रीफाइस किया है। सो, देखिए सिंपल सी चीज है, आपके सामने दोनों फॉर्मूले हैं। हम सेक्रीफाइस रेशियो का फॉर्मूला यूज करते हैं एंड देखते हैं कि किस बंदे ने सेक्रीफाइस किया। अब यहाँ एक इंपॉर्टेंट टर्म ध्यान रखना, आप दोनों फॉर्मूले से कोई भी एक ही यूज करना। देखो मैंने शॉर्ट फॉर्म आपको याद करवा देता हूँ। सेक्रीफाइस रेशियो को नॉर्मली सन के नाम से बोलते हैं। Sacrifice equals to old minus new, and जो Gaining ratio होता है इसको जी नो के नाम से बोलते हैं। Gaining ratio equals to new minus old, G no. अब इन दोनों में आंसर फर्क नहीं आते हैं, बस आपको जो डिफरेंस आता है वो आता है साइन का। देखो जब आप Sacrificing रेशियो लगाओगे और आंसर प्लस में आया, it means वो सेक्रीफाइस है, उस पार्टनर ने सेक्रीफाइस किया है। एंड यही आप फॉर्मूला यूज करके अगर आंसर नेगेटिव में आता है, it means वो गेन कर रहा है, वो पार्टनर Gaining पार्टनर है। सेम एज it is यहां भी जब आप Gaining ratio का फॉर्मूला लगाते हो और आंसर प्लस में आता है सो वो हो जाता है गेन। एंड अगर वो नेगेटिव आंसर आया है, लेस हुआ है, वो ज़्यादा माइनस हुआ है, सो उसका आंसर आता है सेक्रीफाइस। सो जो भी फॉर्मूला लगाओगे प्लस में उसी टाइप का आंसर आएगा एंड नेगेटिव में उसके अपोजिट टाइप का आंसर आएगा। जैसे सेक्रीफाइस में प्लस सेक्रीफाइस माइनस गेन, वैसे ही गेन में plus gain and less sacrifice. So हम एक ही टाइप का फॉर्मूला लगाते हैं, that is Sacrificing ratio का।
Sacrificing ratio का फॉर्मूला है ओल्ड माइनस न्यू, राइट। अपन बात करते हैं एक्स की। एक्स का ओल्ड रेशियो है five by ten, less new है वन बाय थ्री। एलसीएम निकालेंगे थर्टी, सबको एलसीएम आता है। सो, यहाँ आ जाएगा fifteen minus ten, that is five by thirty. Answer plus में आया है इसलिए इस पर्टिकुलर पार्टनर ने करा है सेक्रीफाइस। हमने सेक्रीफाइस का लगाया था फॉर्मूला, प्लस में आंसर आया सेक्रीफाइस। वाई की बात करते हैं, वाई का ओल्ड रेशियो है three by ten, less new है वन बाय थ्री। एलसीएम थर्टी आया, यहाँ आ जाएगा नाइन माइनस टेन, ये हो जाएगा minus one by thirty. Answer किस में आया है? नेगेटिव में, it means ये गेन है। फॉर्मूला वही है लेकिन हमने आंसर नेगेटिव में पाया इसलिए हमने गेन को लिख दिया। वैसे ही Z two by ten minus one by three, इसका LCM thirty, same six minus ten that is minus four by thirty, इसने भी करा है गेन। सो आपका सिंपल सा आंसर क्या हो गया? एक्स ने करा है सेक्रीफाइस, वाई ने करा है गेन एंड जेड ने भी करा है गेन। सो ये आ गए आपके gain and sacrifice. So simple सा सॉल्यूशन था, फॉर्मूला लगाया, एलसीएम निकाला एंड आंसर सामने। सो गाइस ये था आपके लिए एक सिंपल सा क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको केसेस देंगे, सो वो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, डिफरेंट टाइप के केस पढ़ेंगे। सो स्टार्ट करते हैं हम हमारा next question, example number two. Student आपके सामने क्वेश्चन आ गया है, हम क्वेश्चन को रीड करते हैं, समरी बनाते हैं। A B C are the partner sharing profit and loss in the ratio five four one. So again A B C partner है फाइव फोर वन रेशियो में। आगे लिखा है calculate new profit sharing ratio. अब आपको new profit and loss ratio निकालना है, ये पहली चीज। एंड सेक्रीफाइस और Gaining ratio भी निकालना है। एंड आपको सेक्रीफाइस नॉर्मली शॉर्ट फॉर्म लिखते हैं, सेक्रीफाइस रेशियो और Gaining ratio भी निकालना है। ठीक है, क्वेश्चन में दिया रखा है in each of the following cases. अब आपको चार केसेस दे रखे हुए हैं और इन चारों केसेस में आपको क्या करना है, न्यू रेशियो भी निकालना है और Sacrificing का भी या Gaining का भी रेशियो निकालना है। पहला केस पढ़ते हैं, लिखा है case first, C acquire one fifth share from A. अब यहां लिख दिया कि सी ने वन फिफ्थ share ए से लिया, it means ए ने वन फिफ्थ share अपने पास से सी को दिया। सो, अगर आप थोड़ा सा लॉजिकल सोचे, सो it means ए अपने share में से वन फिफ्थ share सी को दे रहा है, तो नॉर्मली ए के share में से हम वन फिफ्थ माइनस कर देते एंड सी के share में वन फिफ्थ प्लस कर देते। बी का तो कुछ चेंजेस हुआ ही नहीं है, सो देखो, अगर मैं यहाँ पर न्यू रेशियो की बात करूँ, new ratio, so new ratio का फॉर्मूला आप इस फॉर्मूले से जान सकते हैं। देखिए, अगर न्यू रेशियो को मैं इक्वल्स टू के अपोजिट साइड ले जाऊं तो वो हो जाएगा प्लस में, एंड सेक्रीफाइस को अगर इक्वल्स टू से अपोजिट में इस साइड ले आऊं तो वो हो जाएगा माइनस में। सो न्यू रेशियो का फॉर्मूला हो गया ओल्ड माइनस सेक्रीफाइस। अब ए के साथ हुआ क्या, ए का ओल्ड रेशियो था फाइव बाय टेन, क्वेश्चन में गिवन है, एंड वो अपने रेशियो में से वन बाय फाइव दे रहा है सी को, तो अब ए का नया रेशियो क्या हो जाएगा, सो एलसीएम निकालते तो टेन आया, यहाँ पे आ जाएगा five minus two that is three by ten. So A का नया रेशियो आ गया थ्री बाय टेन। वैसे ही सी, सी क्या कर रहा था, गेन, क्यों, क्योंकि अब उसको वो चीज मिलेगी। सो गेन के अकॉर्डिंग न्यू रेशियो कैसे निकलेगा, तो देखो ये रहा गेन का फॉर्मूला। अगर न्यू रेशियो चाहिए तो ओल्ड रेशियो को मैं अपोजिट में ले जाऊंगा तो हो जाएगा gain plus old. So C के अकॉर्डिंग जो न्यू रेशियो है वो हम देख लेंगे, new ratio equals to gain plus old. इसका गेन है one by five and old था वन बाय टेन, सो यहाँ टेन एलसीएम, ये हो जाएगा two plus one that is three by ten. So पूरे फर्म का नया रेशियो क्या हो गया, A is to B is to C that is three is to four is to three. So ये था सिंपल सा फर्स्ट केस का सॉल्यूशन। देखते हैं हम case number two. So case two में क्या लिखा है, केस टू में लिखा है C acquire one by fifth share equally from A and B. अब देखिए यहां पर लिख दिया जो सी है वो वन बाय फाइव शेयर तो लेगा, लेकिन अब ये दो जनों से ले रहा है, ए से भी और बी से भी। अब ए और बी देंगे कितना कितना, तो बोला दोनों को इक्वली देना है। अब अगर दो पार्टनर है और एक ही चीज को इक्वली बांटते हैं, सो हम नॉर्मल कंसेप्ट लगाए तो हम डिवाइड बाय टू कर देते हैं। सो अगर मैं बात करूं वन बाय फाइव शेयर को दो में बांटना है तो हाफ से मल्टीप्लाई कर देता हूं। सो यहां से आ जाएगा वन बाय टेन रेशियो ए को देना पड़ेगा and one by ten B को देना पड़ेगा। सो अब ये दोनों one by ten one by ten किसको देंगे, सी को, और वो मिलाकर कितना है वन बाय फाइव। सो देखते हैं नया रेशियो कैसे आया। ए का हम न्यू रेशियो निकाल रहे हैं। सो हमने अभी देखा था ओल्ड माइनस सेक्रीफाइस न्यू का फॉर्मूला होता है। सो यहाँ से ए का निकाल देंगे five by ten minus one by ten that is four by ten, A का नया रेशियो आ गया। वैसे ही बी ओल्ड है four by ten minus one by ten, so three by ten यहाँ से बी का आ गया। एंड सी जो गेन कर रहा था उसका हमने फॉर्मूला देखा था ओल्ड प्लस गेन।
जितना गेन हुआ है वो प्लस कर दीजिए। सो सी का ओल्ड रेशियो था वन बाय टेन और इसको दो लोगों ने one by ten one by ten दिया, that is a ने भी वन बाय टेन दिया और बी ने भी वन बाय टेन दिया। सो दो बार प्लस कर दिया। सो यहाँ का टोटल आ गया three by ten. So new ratio निकल गया फर्म का four is to three is to three. And sacrifice ratio तो दो जनों ने दिया, जब दो जने देंगे तो वो रेशियो निकल सकता है। सिंगल में सेक्रीफाइस होता है, दो जनों में निकाल सकते हो आप सेक्रीफाइस रेशियो। सो इन दोनों ने ए और बी ने one by ten one by ten दिया, तो इनका रेशियो ऊपर वाली चीजों से निकल सकता है, that is one is to one. So they sacrifice in equal ratio. हमने यहाँ पर देखा था हाफ हाफ, दोनों ने इक्वल दिया, सो इक्वल रेशियो भी निकल। सो ये था हमारा सेकेंड केस। गाइस देखते हैं third case. So third case लिखा है A B C will share future profit and loss equally. A and B ने ये डिसाइड करा, सॉरी ए बी सी ने ये डिसाइड करा कि फ्यूचर प्रॉफिट रेशियो हमारा one is to one is to one होगा। सो अब हमको निकालना है कि किस पार्टनर ने कितना सेक्रीफाइस और गेन किया, तो डायरेक्ट फॉर्मूला लगाते हैं sacrificing equals to old minus new. A के लिए five by ten minus one by three that is thirty, जो हमने लास्ट टाइप का क्वेश्चन करा था सेम आंसर आएगा, that is fifteen minus ten five by thirty, plus में आंसर है इसलिए sacrifice. B five three sorry four by ten minus one by three thirty, that is यहाँ पर आ जाएगा twelve minus ten two by thirty. जिसने भी सेक्रीफाइस किया है। C one by ten minus one by three that is thirty, three minus ten minus का seven by thirty, it means इसने गेन किया है। सो, अकेले सी ने गेन किया है and A and B sacrifice कर रहे हैं। सो ए एंड बी का सेक्रीफाइस है जो सी को मिला है। सो यहाँ से आपका सेक्रीफाइस का आंसर आ गया। ए ने सेक्रीफाइस करा फाइव बाय थर्टी, बी ने सेक्रीफाइस करा two by thirty and C को गेन हुआ सेवन बाय थर्टी का। सो ये था आपका gain and sacrifice. So third case में आपको बस सिंपल सा फॉर्मूला लगाना था एंड आपका आंसर आ चुका है। नेक्स्ट देखते हैं case number four and then हमारा हो जाएगा क्वेश्चन खत्म। So case number four, so case number four लिखा है C acquire one by ten share of A. बेटा यहाँ पर बहुत स्पेसिफिकली लिखा है ऑफ ए, ऑफ मतलब होता है उसी के हिस्से का। सो, अब आपको डायरेक्टली सेक्रीफाइस नहीं गिवन है कि ए कितना देगा, ये बता दिया कि ए के हिस्से का टेन परसेंट या वन बाय टेन वो देगा।
and one by two share of B, and B कितना देगा? अपने हिस्से का, अपने share का वन बाय टू। सो देखो कैसे कैलकुलेट करते हैं। अभी आपको सारे केस में डायरेक्टली चीज दिया था कि ए इतना दे रहा है, अब आपको कैलकुलेट करना है कि ए कितना देगा एंड बी कितना देगा। सो ये बोला कि ए अपने share का that is five by ten का वन बाय टेन देगा। फाइव बाय टेन का वो कितना दे रहा है? One by ten. And B अपने share का फोर बाय टेन का हाफ देगा। सो ये देगा आपको फाइव बाय हंड्रेड एंड ये दे रहा है आपके लिए फोर बाय ट्वेंटी। सो ये दोनों share किसको मिलेंगे? सी को। अब आपको यहाँ पर कैलकुलेट करना है कि उनका कितना पर्टिकुलरली सेक्रीफाइस हुआ। निकालते हैं ए का नया रेशियो। सो न्यू रेशियो, आपने ये तो निकाल लिया कि कितना सेक्रीफाइस हुआ है। सो न्यू रेशियो कैसे निकलेगा? ए अपने ओल्ड रेशियो में से सेक्रीफाइस माइनस कर देगा। ए का ओल्ड रेशियो है five by ten minus five by hundred, LCM लेना चाहेंगे हंड्रेड आएगा, तो ये हो जाएगा fifty minus five that is forty five by hundred. Then B का निकालते हैं। सो बी का ओल्ड रेशियो है फोर बाय टेन माइनस कर देंगे four by twenty, so LCM आया ट्वेंटी, ये हो जाएगा eight minus four that is four by twenty. अब ए का बेस है हंड्रेड एंड बी का बेस है ट्वेंटी, हमको बेस सेम करना है। सो हम इस ट्वेंटी में फाइव का मल्टीप्लाई करेंगे एंड फोर में भी फाइव का। सो ना मैथमेटिकली हम गलत हुए और ना हमको रेशियो में प्रॉब्लम आएगी। क्यों? क्योंकि सबके बेस इक्वल हो गए। यहाँ बेस हो गया हंड्रेड एंड ऊपर आ गया ट्वेंटी, सो ट्वेंटी बाय हंड्रेड इनका नया रेशियो। सी की बात करते हैं, सी को हुआ था गेन, क्यों? क्योंकि ये दोनों सी को दे रहे हैं। सो गेन के लिए जो न्यू रेशियो होता है वो फॉर्मूला क्या होता है? Old plus gain, gain plus होता है ओल्ड में और सेक्रीफाइस माइनस होता है। सो ओल्ड था वन बाय टेन, ए से कितना मिला फाइव बाय हंड्रेड एंड बी से कितना मिला फोर बाय ट्वेंटी। सो इसका पूरे का एलसीएम हम ले लेते हैं hundred. So ten plus five plus twenty that is thirty five by hundred. So जो नया हमारे पास रेशियो आया वो आया forty five is to twenty is to thirty five. Cancel out कर देते हैं, फाइव की टेबल में नाइन, फाइव की टेबल में फोर, फाइव की टेबल में सेवन। सो यहाँ से आपका रेशियो निकल गया nine is to four is to seven is new ratio. Sacrifice ratio निकालने के लिए इन दोनों का बेस सेम कर दो। सो यहाँ मल्टीप्लाई कर देता हूँ फाइव से, सो ये हो जाएगा ट्वेंटी बाय हंड्रेड। तो Sacrificing रेशियो आ गया five is to twenty that is one is to four. So इन्होंने सेक्रीफाइस करा वन इज टू फोर में और नया रेशियो हो गया nine is to four is to सेवन। सो गाइज देखो कितना सिंपल से हमने बस थोड़ा सा कंसेप्ट लगाया और हर टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व किया। बहुत इजी मेथड है, बस आपको कंसेप्चुअली स्ट्रांग होना है। सो मेरे साथ आप इन्हीं क्वेश्चन की प्रैक्टिस करना ताकि आपको सब टाइप के केसेस की आदत हो जाए। अगर कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में डाउट पूछिएगा। So hope you enjoy this video. अगर आपको अच्छा लगा है सो प्लीज़ लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा share करें ताकि उनको भी इस टॉपिक के बारे में नॉलेज हो। एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए, क्यों? क्योंकि आने वाली वीडियो का आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा, इसलिए go and subscribe now. Thank you so much guys.